CAPF AC 2022 Mission 250 plus में आज हम डे 15 का क्वेश्चन देखेंगे। ओके, सो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन आपका है किंगडम मोनेरा। मोनेरा यदि हम देखें, विटकर को देखते हैं तो विटकर ने जो आपके पूरे स्पीसीज है उनको फाइव पार्ट्स में बांटा है। तो मोनेरा है, प्रोटिस्टा है, एनिमलिया है, प्लांटी है। तो इनको फाइव पार्ट में बांटा, उसमें से एक मोनेरा पार्ट है। तो मोनेरा में क्या क्या होता है, मोनेरा यदि हम देखें तो ये प्रोकार्योटिक फैमिली से बिलोंग करते हैं, यानी कि जनरली इसमें जो होता है कि ट्रू न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। Oldest non micro organism on the earth है, यानी कि अर्लीस्ट टाइम में ही ये आए हैं एग्जिस्टेंस पे, तो नॉन में से ये आपके ओल्डेस्ट हैं और जनरली ये यूनिसेलुलर होते हैं। तो ये इसमें प्रोटोजोआ वाला नहीं होगा, आर्केबैक्टीरिया एंड यूबैक्टीरिया नहीं है, आ, ये आपका सॉरी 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 ये आपका ये सॉरी यही है आर्केबैक्टीरिया एंड यूबैक्टीरिया, ये आपका आ, यही आपका है, ठीक है। ओके, फंजाई नहीं है आपका, ठीक है। नेक्स्ट है बैसिडियोमाइसिटीज, ये नहीं आपका है, तो बी आपका करेक्ट आंसर है। ओके, नेक्स्ट है consider the following statements about land port authority of India. तो लैंड पोर्ट अथॉरिटी जो है स्टैट्यूटरी बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी ऑब्वियसली है जो कि थ्रू एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के थ्रू बनाया गया है। लेकिन करा it is the it is under the union ministry of railway, railway के अंदर नहीं है, ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर है। तो ये आपका जो मेनली बॉर्डर एरिया में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह को देखता है, फिर उसके बाद डिफरेंट जो और कंस्ट्रक्शन वर्क है उसको देखता है। तो ये आपका एमएचए के अंतर्गत है, तो ये ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट कर रहा था X chromosome linked colour blindness affect the ability to detect the difference between which of the following lights. तो ये जो ग्रीन और रेड, ग्रीन ब्लू रेड जो ये आपके प्राइमरी कलर हैं, तो ग्रीन और रेड में इसमें जो डिफरेंशिएट एक्स क्रोमोजोम के कारण जो होता है कलर ब्लाइंडनेस होता है। कलर ब्लाइंडनेस जो आपका आ, मेल में ज्यादा होता है, फीमेल में कम, क्योंकि फीमेल में टू एक्स एक्स क्रोमोजोम होता है, मेल में एक्स क्रोमोजोम होता है। तो वीमेन जो फीमेल है वो कैरियर है, लेकिन मेजोरिटी जो है वो मेल को होता है। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट फोर करा the price of an article is increased by 20%, further there is a tax of 5% on the increment. या जो नहीं, जो ये 20% इंक्रीमेंट हुआ है उस पर 5% ये टैक्स है। Okay, if the article cost 1331 to the customer, then What was the price of the article before the increase in price. अब ये कह रहा है कि देखो पहले इंक्रीज किया गया 20% और उस पर फिर 5% इंक्रीमेंट किया गया उस, अ, 20% पे। तो यदि हम 20%, अ, पर 5% है, इसका मतलब है हम इसको 21% टोटल कर सकते हैं। 100 में क्या होगा, 1% हो जाएगा, तो टोटल 21% एक तरह से इंक्रीमेंट है। अब यदि आप 100 ये 1000 लेते हो तो 1000 का 21% करते हो तो कितना आपका हो जाएगा, 20% आपका 200 हो जाएगा और 200 प्लस 10 तो 210 ही होगा, तो 1220 ही हो रहा है, तो ये फिट नहीं बैठेगा। इसको करोगे, अब देखो इसको 1200 को सपोज करके देखोगे तो 1200 को करोगे तो ये इसका 20% तो ये ऑलरेडी 1400 हो जाएगा। तो अब 1100 का करके देखो तो 1100 का 21% करो तो 21% करोगे तो 21 इंटू 11 करोगे तो कितना आपका हो जाएगा, ये आपका 231 हो जाएगा। इसका मतलब 1100 प्लस 231, इसका मतलब है ये 1331 हो जाएगा। इसका मतलब सी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करा क्वेश्चन नंबर 5 कि while coming down of an escalator of a station, when a man walks down 26 steps of the staircase, he requires 30, uh, seconds to reach the bottom. Okay, तो ये कह रहा कि यदि एक आदमी है वो, uh, ऑलरेडी 26 स्टेप यदि उन्होंने चल लिया, नीचे हो चुका है, उसके बाद यदि देखा जाए तो उसको 30 सेकेंड लगता है। लेकिन कह रहा है दूसरे कंडीशन में if he steps down 34 second, यानी 34 यानी 8 एक्स्ट्रा सेकेंड उन्होंने जब चल लिया तब उनको 18 सेकेंड लगता है। इसका मतलब 8 सेकेंड चलने में उसको 12 सेकेंड लग रहा है, 8 स्टेप्स चलने में 12, क्योंकि देखो इसमें है 30 सेकेंड लग रहा था और इसमें 18 सेकेंड, इसका मतलब 8 स्टेप वो जब चला तो 12 इसको सेकेंड लग रहा। इसका मतलब है कि 1 स्टेप में इसको 1.5 सेकेंड लग रहा। तो आइदर इस केस को लो या इस केस को लो, इस केस को लेते हो तो 34 सेकेंड, तो ये सॉरी 34 स्टेप चल चुका है। अब कितना लग रहा है इसको, 18 सेकेंड लग रहा है, तो 18 सेकेंड का मतलब है प्लस 12 स्टेप, तो ये 46 स्टेप हो जाएगा। या आप इसको लेते हो 26 स्टेप, तो 26 स्टेप के बाद कितना लग रहा है, 30 सेकेंड, तो 30 सेकेंड में 20 स्टेप चलेगा, तो यानी कि 46, 46 आपको दोनों केस में आ रहा है, इसका मतलब 46 आएगा। Next question number, uh, 6, which among the following country is not an island. Island क्या होता है कि चारों तरफ जो आपका है, अ, वाटर बॉडी है, चारों तरफ वाटर बॉडी है, तो उसको हम आइलैंड कहते हैं। जैसे आप देखो श्रीलंका हमारे बगल में है, तो श्रीलंका जो है वो आपका आइलैंड है, जमाइका है आइलैंड है, न्यूजीलैंड आइलैंड है, मेडागास्कर है, देखोगे अफ्रीका के बगल में, अ, साउथ अफ्रीका के बगल में है, मेडागास्कर आइलैंड है। लेकिन गबॉन जो है वो अफ्रीका में है आपका, ठीक है। तो ये, अ, आ, ये आपका इसमें मेनलैंड अफ्रीका से ये जुड़ा हुआ है, तो ये आपका आइलैंड नहीं है। ओके, ऑब्वियसली समुद्र से आपका अटलांटिक ओशन से लग रहा है इसका बॉर्डर, लेकिन ये आपका आइलैंड नहीं है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट का रहा mandamus. Mandamus, writ of mandamus, in normally जो है मंडामस जो है इंफीरियर कोर्ट को इंस्ट्रक्शंस दिया जाता है, बट मंडामस जो है एडमिनिस्ट्रेटिव को भी दिया जाता है डिपेंडिंग ऑन सर्कमस्टांसेस। तो कह रहा है कि रीट ऑफ मंडामस के संबंध में कौन सा करेक्ट है, तो mandamus lies against the government, yes सही है ये भी। Mandamus lies against inferior courts and tribunals, yes ये भी सही है। Mandamus lies against individual in cases where a public duty is imposed on them. तो देखो ये एक तरह से इसी पर है ना कि जो पब्लिक ड्यूटी उस पर इम्पोज्ड किया गया और वो ड्यूटी प्रॉपर तरीका से नहीं कर रहा है, तो एक नॉर्मली देखो कि जो ये कर रहा है और ये है तो दोनों रिलेटेड है, तो इसमें वन टू थ्री आपका ऑल होगा। नेक्स्ट करा counter insurgency and jungle warfare school of the Indian army. अब देखो काउंटर इंसर्जेंसी जो है वो बहुत जगह है, लेकिन ये इंडियन आर्मी का, जैसे फॉर एग्जांपल सीआरपीएफ है तो मैं थोड़ा दिन वहां सर्व किया था, तो उसमें है counter insurgency and anti terrorist school, ठीक है। तो ये है counter insurgency and jungle warfare, तो ये आपका इंडियन आर्मी का कहाँ है, ये बैरंगटे में है। बैरंगटे आपका जो है ये आपका मिजोरम में है, ओके मिजोरम में है, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है a cricket bat is purchased at 20% discount, तो 20% डिस्काउंट पे परचेज किया गया। If the selling price of the bat is 1000 what was the original price, तो देखो 20% डिस्काउंट पे इसको ये किया गया, तो देखो अब इसमें से 1100 यदि होता प्राइस तो 1100 का 20% कितना होगा, वन वन टेन हो, ये sorry two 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 zero zero two twenty हो जाएगा, तो ये टू ट्वेंटी होता तो वन थाउजेंड में नहीं बिकेगा। अब इसमें ट्वेल्व हंड्रेड लो, तो ट्वेल्व हंड्रेड का यदि ट्वेंटी परसेंट लेते हो तो टू हंड्रेड फोर्टी होता है, तो ये भी आपका वन थाउजेंड में नहीं होगा, उससे कम हो जाएगा। अब इजी आपका टू फिफ्टी है तो ट्वेल्व फिफ्टी है, तो ट्वेल्व फिफ्टी का ट्वेंटी परसेंट क्या होगा, टू फिफ्टी, तो इसमें टू फिफ्टी माइनस कर दो तो वन थाउजेंड हो जाता है। इसका मतलब डी आपका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट टेन नंबर क्वेश्चन का रहा, consider the following statements with respect to einsteinium. Einsteinium एक आपका जो एलिमेंट है, उस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर 99 है। तो करा first, it was discovered in 1952 in the debris of the first hydrogen bomb. जब हाइड्रोजन बॉम्ब एक्सप्लोड किया गया तो उसके डेब्रीज में साइंटिस्ट ने पाया कि उसमें जो है ये आइंस्टीनियम पाया जा रहा है। तो ये करा फर्स्ट सही है। Second, it is non radioactive, in fact highly radioactive है, और इसका हाफ लाइफ जो है 20.73 या समथिंग डेज ही बस है।
हाफ लाइफ का मतलब क्या होता है, यदि 100 ग्राम है उसका तो वो डिसइंटीग्रेट करके 50 ग्राम जो है 20.73 ये में अब लगेगा, उस अनुसार तो देखोगे तो फिर लगेगा कि पूरी आइंस्टाइनियम जो है वो खत्म हो जाएगा। तो एक्चुअली क्या है, ये प्रकृति में उस ढंग से ओपन में नहीं पाया जाता है, ये भी कहीं से डिसइंटीग्रेट होकर के ही बनता है और अपना ये भी डिसइंटीग्रेट होता है। तो इसमें जो है फर्स्ट सही है, सेकेंड गलत है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा according to the provisions of the RTI Act 2005, a public authority is under no obligation to, यानी कि जो सार्वजनिक प्राधिकारी है ये क्या है, इसका बाध्य क्या करने के लिए नहीं है। तो कह रहा है to ensure that all records that appropriate to be to be computerized are computerized within a reasonable time subject to availability of resources. तो कह रहा है कि इसके लिए कौन क्या ऑब्लिगेशन नहीं है। तो देखो इसका ये ऑब्लिगेशन तो है कि इंश्योर वो करेगा एक तरह से, ensure that all records that are appropriate to be computerized, uh, within a reasonable time, uh, subject to the availability of, uh, resources. तो इसके लिए वो बाध्य है, ठीक है ना। नेक्स्ट है publish within fixed time a description, uh, directory of its officers, officers and employees. तो publish within fixed time directory, यानी कि उसके अंदर कितने स्टाफ्स हैं, कितने ऑफिसर्स हैं, कितने एम्प्लॉय हैं। इनफैक्ट हर ऑफिस में देखोगे ना तो एक जनरली टेबल रहता है, तो ऑब्वियसली उसमें सारे स्टाफ का तो बड़ा सा चार्ट में नहीं रहेगा, उसका डायरी मेंटेन रहता है। लेकिन अदरवाइज ऑफिसर्स वगैरह के जो होते हैं वो आपका एक बोर्ड लगा हुआ रहता है। जैसे देखते हो ना, मान के चलो कि आप AssistantCommandant बनने जा रहे हो, तो जिस कंपनी में आप जाओगे तो वहां लिखा हुआ रहेगा कि अच्छा इतने से इतने तक ये कंपनी कमांडर रहे है, तो ये होना है। Next, disseminate all materials only in the local language, नहीं इसके लिए ये बाध्य नहीं है। ओके, तो इसके लिए ये बाध्य नहीं, तो यही आपका आंसर हो जाएगा कि वो बाध्य नहीं है कि आपके लोकल लैंग्वेज में ही हर इंफॉर्मेशन दे। नेक्स्ट है provide reasons for its administrative और quasi judicial decisions to the affected person. तो ये आपको प्रभावित लोगों को कुछ कारण से एक तरह से जो है आ, ये आ, बताने के लिए वो बाध्य आ, एक तरह से ये हैं, उनको ये करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वो जो है आपका ये आपका जो है इसमें बाध्य नहीं है। ओके, तो ये आपका 11 का सी हो जाएगा। नेक्स्ट है consider the following statements about कला कला उत्सव, ठीक है ना। कला उत्सव के बारे में ये करा, कला उत्सव एक्चुअली क्या है ना कि स्टूडेंट्स में आर्ट के बारे में जो का कला संस्कृति आर्टिस्टिक ट्रेडिशंस है, टैलेंट है, उसको सेकेंडरी स्कूल लेवल में इंक्रीज करने के लिए। तो Kala Utsav national competition was started in 2015, तो ये सही है। Kala Utsav is an initiative of ministry of education, तो उसका सही है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। इनफैक्ट जब स्टार्ट हुआ था तो M H R D, ministry of home, ये ministry of human resource development हुआ करता था, लेकिन आज के डेट में ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो गया और जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है वो मिलकर के करता है, तो दोनों सही है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा consider the following statements with reference to UN human right council. Human right council के संबंध में करा it is intergovernmental body within United Nations, ये सही है। इट वाज फाउंडेड इन 2006, ये भी आपका स्टेटमेंट जो है सही है। और the council is made of 47 member states which are elected by the UN General Assembly, ये भी सही है, तो डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है consider the following statements about no day yet named motion in the Lok Sabha. No day yet mention named motion का मतलब ये होता है ना कि एक्चुअली मोशन uh, को लाने के लिए अलाउ किया गया है, लेकिन अभी डेट उसका फिक्स नहीं किया गया कि ये मोशन लाया जाएगा, यानी एडमिट कर लिया गया है मोशन, लेकिन एक्चुअली मोशन का डेट जो है वो फिक्स नहीं किया गया। तो कह रहा है where notices of a government motion and a private member's motion are received on the same subject, the government motion is admitted and the private member, uh, member's motion is disallowed. Yes, यदि ऐसा सिचुएशन होता है कि दो मोशन है और सेम टॉपिक पे है, uh, लेकिन अभी उसका डेट फाइनल नहीं हुआ है, मान के चलो वो मोशन एडमिट हुआ है, तो मोशन जो एडमिट का होगा यदि सेम इशू पे है तो गवर्नमेंट वाला इशू होगा, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। सेकंड करा है copy of the motion is forwarded to the ministry, minister concerned as well as minister of parliamentary affairs. Actually ये मिनिस्ट्री ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स को करना नहीं है, मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर जो कंसर्न मिनिस्ट्री है उसको करना जरूरी है, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा what is the maximal number of spherical balls of radius 1 centimetre each that can be placed inside a cubicle box of height 10 centimetre. तो cubicle box of height 10 centimetre है, तो देखो जब 1 सेंटीमीटर इसका रेडियस है तो डायमीटर कितना हो जाएगा, 2 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इसको यदि ऐसे करोगे तो 2 2 2 2 2, मान लीजिए 5 को रहेगा, अब ये मान के चलो कि इक्वल है, तो ऐसे ही 5 5 5, तो 5 5 5 तीनों तरफ रहेगा, क्योंकि 10 सेंटीमीटर का ये है क्यूबिकल, यानी 10 इंटू 10 इंटू 10 है, तो ये क्या होगा 5 box ball into 5 into 5, तो 125 ये रहेगा, तो बी इसका हो जाएगा। नेक्स्ट करा consider the following statements regarding GST compensation cess. GST compensation cess का मतलब है जब जीएसटी लागू हुआ तो आपका फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017 को जीएसटी लागू हुआ, तो 5 इयर्स तक के लिए ये रखा गया था कि जीएसटी कंपेंसेशन दिया जाएगा, यानी कि मान के चलो कि कोई स्टेट यदि है कि वो टैक्स सपोज 1 लाख करोड़ वसूल कर रहा था, लेकिन 1 लाख करोड़ यदि है वसूल कर रहा था, अब वो 1 लाख करोड़ उसको नहीं मिल पा रहा है, उसको कितने मिल पा रहे हैं, 80,000 ही मिल रहा है, तो 20,000 उसको नुकसान हो रहा है, तो 20,000 जो है सेंट्रल गवर्नमेंट देगा। तो ये 5 इयर्स के लिए रखा गया था, ठीक है। तब कह रहा है कि it has been extended till March 2026, यानी इस सेस को 2016 मार्च तक एक्सटेंड किया गया है, लेकिन ये जो सेस होगा ये अब सेंट्रल गवर्नमेंट सिर्फ रखेगी, यूनियन गवर्नमेंट रखेगी, क्योंकि सेस और सरचार्जेस जो हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट रखती है, उसको, अ, शेयर नहीं करती है। इस वजह से बहुत बार में देखोगे टैक्स कम कर देगा लेकिन सेस और सरचार्ज नहीं करते हैं। तो ये तो आपका एक्सटेंड कर दिया गया है। अब ये दो, तो पहला स्टेटमेंट सही है। करा second, it means that a state will continue to get compensation under GST after June two twenty, uh, twenty two. तो देखो जुलाई, फर्स्ट जुलाई two thousand twenty seven, twenty seventeen को लागू हुआ, तो थर्टीएथ जून 2022 को 5 इयर्स पूरा हो रहा है, वो मीन्स हो गया। तो इसके बाद जो एक तरह से है ये सर, हाउएवर सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट जो है सेस लगाते रहेगी मार्च 2026 तक, लेकिन इनको नहीं देगी। तो ये आपका जो करा है इसमें कि कंटिन्यू नो, ये इनको नहीं देगी लेकिन ये लगाते रहेगी, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा the future investment initiative is an annual investment forum held in, तो ये रियाद आपका यूएई यूनाइटेड, ये आप सॉरी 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 ये आपका सऊदी अरेबिया में है, आई एम सॉरी सऊदी अरेबिया में है, ठीक है, दुबई आपका यूएई में है, सऊदी अरेबिया में है, तो उसमें ये किया जा रहा। इनफैक्ट ये जो है नॉट प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन और सोवरेन वेल्थ फंड से ये क्रिएट किया गया है, तो सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट कर रहा है कि सेंसर मोशन, देखो सेंसर मोशन में जो क्या होता है, एक नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है। तो नो कॉन्फिडेंस मोशन जो होता है कि नॉर्मली यदि नो कॉन्फिडेंस मोशन सरकार के खिलाफ पास हो गया तो सरकार गिर जाती है, यानी सरकार को माना जाता है कि सरकार की मेजोरिटी नहीं रही है और वो उनका सरकार गिर गया। लेकिन जो सेंसर मोशन है, इवन सेंसर मोशन पास हो जाता है तब भी सरकार नहीं गिरती है। तो जो आपका नो कॉन्फिडेंस मोशन है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। लेकिन सेंसर मोशन ये कह रहा, सेंसर मोशन का मतलब है कि सेंसर लगाया जाएगा कि कोई भी मिनिस्ट्री है वो सही से काम नहीं कर रही है या जो भी है, तो उसके करा no leave of the house is required to move a censure motion. Censure motion का मतलब no leave of the house required का मतलब क्या होता है कि हाउस का परमिशन रिक्वायर्ड नहीं है, यानी कि कोई भी मेंबर चाहे तो उसको ला सकता है, लेकिन लाने का अब वो तो ले आएगा, दैट्स फाइन, लेकिन सरकार इस पर जो है गवर्नमेंट का डिस्क्रिप्शन है कि to find time and fix a date for its discussion. अब ये इसका मतलब ये नहीं है कि कितना भी मोशन ये आएगा तो उसके लिए सरकार टाइम नहीं, सरकार टाइम देगी, कुछ ये इशू ये होगी। अब जैसे जस्ट इमेजिन करो कि सरकार भी जानती है कि यदि हम इसके लिए टाइम नहीं देंगे, मान के चलो सेंसर मोशन के लिए, तो फिर वो नो कॉन्फिडेंस मोशन ले आएंगे। कोई भी सरकार यदि मेजोरिटी में है तो वो इन सब के लिए टाइम देगी। तो ये इसका ए आपका सही, ये बी भी सही है, यानी कि 2 भी सही है, तो 1 एंड 2 बोथ हो जाएगा, तो सी।
नेक्स्ट करा legislative assembly of Delhi can not make law on. तो देखो लैंड, पब्लिक ऑर्डर, पुलिस, ये जो है इस पर आप वो नहीं कर सकती है, तो लैंड आपका इसमें से है ए। अब कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, देखो ये एक मैथ्स है, तो sum of the cubes of first 20 natural number is 4400, तो इसका एक फॉर्मूला आपका होता है, फॉर्मूला आपको क्या होगा, n into n plus one divided by two और इसका होल स्क्वायर करोगे, तो एन यहाँ 20 है, 20 into twenty one divided by two, तो ये 2 करोगे तो 10 हो जाएगा, ओके 10। अब इसका मतलब 210 हो गया, तो 210 का अब स्क्वायर करोगे तो आप ये जानते हो तो 44100 होगा, तो ये लेकिन क्या है 44000 है, तो ये गलत हो गया। नेक्स्ट है same sum of the square, तो ये देखो क्यूब का था, ठीक है ना, ये क्यूब का था, यहाँ स्क्वायर का रहा, तो स्क्वायर वाला का फॉर्मूला क्या होता है, n into n plus one two n plus one divided by six. अब ये पुट कर लो तो एन आपका ट्वेंटी, एन प्लस वन यानी कि twenty one, two n plus one तो into forty one divided by six, तो यदि सिक्स करोगे तो यहाँ टू से तो ये टेन हो गया, ये थ्री हुआ तो ये सेवन हो गया, ओके, तो सेवेंटी इंटू फोर्टी वन करोगे तो ठीक है ये आपका आ जाएगा, तो टू इसका ओनली करेक्ट है, तो बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट करा which of the following country is world's largest producer and exporter of dragon fruit. तो ड्रैगन फ्रूट का जो है, अब ड्रैगन देखोगे तो आप लगेगा कि चाइना, चाइना फर्स्ट ऑप्शन में भी दिया हुआ है, लेकिन ये सारे कंट्री जो हैं चाइना, मलेशिया, थाईलैंड इधर के, तो ये एक्चुअली वियतनाम है इसका आंसर। नेक्स्ट करा which one of the following pairs is not correctly match. तो ये कंट्री है और ये आपका सेंसेक्स इंडेक्स है, तो जापान का निक्की है, ठीक है, सिंगापुर का ये शकॉम्प जो है वो संघाई का है, ठीक है, संघाई चाइना, ओके, तो ये गलत आपका हो गया। यूके का एफटीएसई है, यूएसए का नास्डैक है, और बहुत सारे हैं, यूएस के पास बहुत है, इंडिया के पास भी बहुत सारे हैं, ओके, जैसे इंडिया के पास बीएसई है, आपका एनएसई है, और बहुत सारे भी हैं, ठीक है, तो इसका बी गलत हो गया, वो सिंगापुर का नहीं है, शॉम्प जो है वो आपका चाइना संघाई का है। 23 करा अंडर कंस्ट्रक्शन चैतरगाला जो टनल है वो कहाँ है? चैतरगाला टनल सुरंग जो है वो आपका जम्मू एंड कश्मीर में ये है, ठीक है, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। 24 नंबर का रहा if the speed of light in air is 3 into ten to the power 10 metre per second then the speed of light in a medium of refractive index. तो कोई भी जो आपका स्पीड ऑफ लाइट एयर में जो होता है और जो आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जिस मीडियम का है तो उससे हम डिवाइड करते हैं, तो थ्री और ऊपर ये चला जाएगा तो टू, तो थ्री थ्री कट जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा two into ten to the power eight metre per second. Okay, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Last question of the day, consider the following statements about millets. तो millets are the cereal crops having high nutritive values. Yes सही है। इनफैक्ट देखो आज के डेट में ना मिलेट्स का बहुत अधिक डिमांड हो गया। पहले एक टाइम था ना कि मिलेट्स को लोग पुअर पीपल का फूड माना जाता था, लेकिन आज के डेट में रिच पीपल इसको ज्यादा खा रहे हैं। Indian Institute of Millets Research is located in Hyderabad, तो ये कह रहा है हैदराबाद में है, तो ये भी सही है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट का रहा, अ, Paper 2 में जो है आपका राइट ऐसे करना है इन टॉपिक्स पे। Technology has provided us many things but it has made our life more complex. Technology देखो बहुत सारी सुविधाएँ आपको दिया है, बहुत सारी चीजें आप घर बैठे बैठे बहुत सारा चीज कर लेते हो, लेकिन इसने लाइफ को कम्प्लेक्स भी कर दिया है। बहुत सारी चीजें बियॉन्ड आवर कंट्रोल, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो मुश्किल होता जा रहा है। बहुत सारा चीज हम, अ, एक कहते हैं ना कि अपने ही बुने हुए जाल में समटाइम फंसते जा रहे हैं। तो टेक्नोलॉजी बहुत अच्छा है, बहुत सारी चीज़ें हर चीज़ में आज एजुकेशन के मामले में ही फॉर एग्जांपल आप बहुत ऐसे मेजोरिटी ऑफ पीपल हो, आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पे बैठे हुए मुझे पर्सनल रूप से नहीं जानते हो, नहीं मिले हो, बट स्टिल पढ़ रहे हो, और there are so many things. आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन पहले मान के चलो कुछ ऐसा था तो कुछ होता था ना कि ये बुक अच्छा इस लाइब्रेरी में ही मिलेगा, ये कंटेंट। आज की डेट में मोर और लेस आपके पास एक्सेसिबिलिटी बहुत सारी चीज़ें हैं, डॉक्टर से लेकर के डायग्नोसिस, अ, ट्रेन टिकट बुकिंग से लेकर के सब चीज़ें। नेक्स्ट टॉपिक आपका है anti defection law is proving to toothless in present context. तो एंटी डिफेक्शन लॉ इनिशियली देखोगे जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था तो एंटी डिफेक्शन लॉ जैसा कुछ नहीं था शुरू में, क्योंकि तब ये माना गया था कि जो भी लीडर्स हैं जनरली वैल्यू को प्रमोट करते हैं और वो अपने वैल्यू से कमिटेड हैं। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम पास होता गया तो बहुत सारे जो हैं वैल्यूज वाले पॉलिटिक्स, वैल्यू एडेड पॉलिटिक्स जो है उसका हरास होता गया और लोग सत्ता के पदलोलुपता के लिए और पैसे या फिर समटाइम केसेस वगैरह हैं तो उन चीज़ों को पाप धुलने के लिए बहुत सारे एन नंबर ऑफ सबके पास अपने अपने होते हैं। बहुत लोगों को लगता है कि ठीक है हम ही सब दिन अपोजिशन में ही रहेंगे, सत्ता का भी प्राप्ति करना चाहिए। कभी किसी को लगा ठीक है आ, हम आ, इस पार्टी में रहेंगे तो मुझे मौका नहीं मिलेगा, तो बेटर है पार्टी को ब्रेक कर ले तो शायद चीफ मिनिस्टर बनने का मौका मिलेगा। अभी आपने रिसेंटली देखा है महाराष्ट्र में, और this is not the first case, in fact every places, uh, things are happening in one way और द अदर वे, ठीक है। तो ऐसी चीजें होती रहती है। तो जो अभी वर्तमान में, तो इसमें क्या है, इंट्रोडक्शन आप दोगे कि क्या आपका एंटी डिफेक्शन लॉ है, प्रेजेंट क्या सिचुएशन है उसका, कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आ रहा है और कहाँ आपको सुधार करना है। ओके, नेक्स्ट जो इसमें है आपको स्पीच में यानी कि नरेशन जो है उसके जैसे हम लास्ट वाले में जो वॉइस वाले आपको दिए थे टेन क्वेश्चन, इसमें नरेशन के हैं टेन क्वेश्चन, तो इन नरेशन के क्वेश्चन को स्क्रीन को पॉज करो, इसको नोट डाउन कर सकते हो और आप इसको अपने आप में सोल्व करो। फिर इसका जो कल है सोल्यूशन जो है वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। Okay, so keep continue working, क्योंकि आपका अपना मेहनत जो है वही मेन मायने रखता है, ठीक है। कुछ भी क्वेश्चंस क्यूरी डाउट्स रहता है तो कमेंट बॉक्स में डालो, या फिर आप इसमें पर्सनल क्वेश्चन है तो आप मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप नंबर eight five two seven one four six four nine eight या फिर Telegram number seven four zero four nine zero nine six six nine. Okay, thanks for watching this.